नमस्कार, ओम शांति। मित्रों, इस संसार में लाखों लोग आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमारे दिलों में अपना स्थान बना जाते हैं, दिलों में अमर हो जाते हैं, अपने कर्मों से, अपने श्रेष्ठ व्यवहार से, अपनी शिक्षाओं से। ऐसी ही एक आदर्श महान विभूति थी डॉक्टर dadi janki जी, जो कि प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की मुख्य प्रशासिका रहीं। इस विश्वविद्यालय के ज्ञान को न केवल भारतवर्ष के कोने-कोने तक बल्कि विश्व के कोने-कोने तक उन्होंने पहुंचाया। उनका जीवन त्याग तपस्या से भरा हुआ था। पूरा ही जीवन मानवता के कल्याण अर्थ समर्पित था। आज ऐसी दिव्य महान विभूति राजयोगिनी डॉक्टर dadi janki जी के बारे में हम विशेष रूप से जानेंगे उनके अंग संग रही हुई डॉक्टर दीदी निर्मला जी से, जिन्होंने भी अपने पूरे जीवन को विश्व कल्याण अर्थ समर्पित किया हुआ है और दादी जी के साथ रहकर उन्होंने लंबे समय तक विश्व की सेवाएं की हैं। तो आइए दीदी का स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं और दादी जी के जीवन के बारे में दीदी से सुनते हैं। दीदी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन।
ओम शांति।
ओम शांति दीदी। दीदी, यूँ तो dadi janki जी के बारे में हम सभी यदि जानना चाहें, उनका जीवन इतना विशेष और ख़ास है कि जैसे सागर को गागर में भरने जैसा ही होगा। फिर भी हम चाहेंगे कि उनकी जीवन की बहुत ही जो मूल्यवान बातें हैं, शिक्षाप्रद बातें हैं, जो आपके अंग संग के अनुभव हैं, वो हम जानें। तो प्रथमतः दीदी, आपकी पहली मुलाकात जो दादी से हुई थी, उस मुलाकात में क्या खास आपको अनुभव मिला था?
dadi janki पूना में रहती थी, तो दादी बीच बीच में मुंबई आती थी, परंतु मैं समझती हूँ पहला हमारा गहरा संपर्क मधुबन में हुआ। 73 में हम बड़ी बहनों की भट्टी थी, तो वो भट्टी dadi janki और दादी चंद्रमणि ने कराई। मैं बहुत खुश हुई क्योंकि मेरी यही इच्छा थी कि dadi janki हमारी भट्टी कराए, क्योंकि वो सचमुच ज्ञान गंगा थी।
हम्म।
ज्ञान उनके मुख से बहता ही रहता था और इतनी अच्छी अच्छी धारणा की बातें बताती थी जो हम सभी उसका ज्ञान सुनना चाहते थे। उसकी एक दो पॉइंट जो मुझे याद है कि कोई मुझे रिस्पेक्ट दे ना दे, फिर भी मैं उनको रिस्पेक्ट देती रहूं तो आगे चल बहुत फायदा होगा। दूसरों को जिगरी स्नेह की दृष्टि से देखो और वातावरण बदल जाएगा। हमारा प्रेम रूहानी हो, उसमें सच्ची मैत्री भाव हो। रूहानी स्नेह से रिस्पेक्ट ऑटोमेटिक और नेचुरल हो जाता है। उससे स्नेह का संबंध रहता है।
जी, तो ये खास दादी की शिक्षाएं और प्रेरणाएं रहीं। बहुत सुंदर। दीदी, जब दादी का चित्र आपके जेहन में उभरता है अभी भी, तो क्या खास बात याद आती है?
दादी हमेशा अपना प्रवचन तीन बारी ओम शांति बोल के करते थे
जी जी।
और अर्थ समझाती थी। पहला ओम शांति मैं आत्मा हूँ, दूसरा ओम शांति मैं परमात्मा के संतान हूँ, और तीसरा ओम शांति कि मैं भविष्य में विश्व का महाराजा बनूंगी।
हम्म,
तो तीन ओम शांति जरूर करते थे, ये उनकी विशेषता थी।
जी जी जी। <laughs> बहुत सुंदर दीदी, ये तीनों ओम शांति जैसे जीवन के उनके अंग बन गए होंगे और सभी को प्रेरित भी करती थी। आपको क्या लगता है दीदी कि दादी दादी कैसे बने? उनकी जो ये यात्रा थी उनमें उनका विशेष पुरुषार्थ क्या था? क्या परिश्रम उन्होंने किया कि कैसे एक जैसे फर्श से अर्श पर या एक ऐसी महान विभूति के रूप में स्थापित हो गई?
दादी प्रकाशमणि दादी के साथ जब मनमोहिनी दीदी ने शरीर छोड़ा तो दादी को एडिशनल चीफ बनाया।
जी।
उन्होंने ब्रह्मा बाबा से बेहद का प्यार था और बच्ची हूँ इस नाते से बाबा के ऊपर अधिकार रहता था।
हम्म।
उन्होंने अपने जीवन में त्याग और तपस्या की थी। ज्ञान की तो वो गंगा थी, बहती रहती थी। सर्विस का एक भी मौका छोड़ती नहीं थी।
छोड़ते जी।
एक बारी वो मधुबन में थी और पंजाब का उनका प्रोग्राम था और रात को 104 डिग्री टेम्परेचर था।
हम्म। ओह।
तो डॉक्टरों ने मना की कि आप पंजाब नहीं जाओ, टूर कैंसिल करो,
जी।
पर उन्होंने कैंसिल नहीं किया। तो बहुत सर्विसेबल थी। उनको बोलने का कहो तो बेड में कितनी भी बीमार होंगे, बहुत अच्छी रीत से फोर्सफुली बोलती थी।
जी, जी। हम्म।
क्योंकि एक बार ये हमारी टीचर्स की 1200 की मीटिंग चल रही थी, उस समय उनको फ्रैक्चर हुआ था कांध में, परंतु उनको कहा आप माइक्रोफोन से अपने कमरे से कुछ सुनाओ, तो उन्होंने इतना फोर्स से क्लास कराया।
बिस्तर से ही। <laughs>
तो सर्विसेबल थी, सरेंडर किया उन्होंने अपना सब कुछ, और ज्ञान योग धारणा सेवा में नंबर वन थी।
जी।
इस कारण उनको एडमिनिस्ट्रेशन का फिर रोल मिला।
जी, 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 जी। दीदी, जब ये सेवाओं में जैसे आपने कहा पुरुषार्थ में इतनी गहराई थी दादी की और सेवाओं के लिए बिल्कुल तत्पर रहती थी। एक बात जहन में उठी दीदी, कई बार हम जब बीमार होते हैं और डॉक्टर कहते हैं कि भाई आपको ये नहीं करना है, तो हम डॉक्टर की बात मानते हैं और दादी डॉक्टर की बात ना मान के जैसे, अ, परमात्मा की जो बात है वो मानती थी। तो हम कैसे दीदी इस चीज़ को समझें कि हमें भी सेवाओं का जब अवसर होता है, डॉक्टर कहते हैं, तो क्या हमें भी ऐसे ही उठ के भाग चलना चाहिए? <laughs>
इट डिपेंड्स ऑन आपकी हिम्मत के ऊपर आधार है, क्योंकि उनको बहुत हिम्मत थी और माइंड ओवर मैटर कंट्रोल था।
जी, जी। हम्म।
मन में जो निश्चय करती थी बॉडी भी उसको सहयोग देती थी।
जी, जी।
इस कारण 103 वर्ष की उम्र तक उन्होंने भारत में भ्रमण किया और लेक्चर्स दिया।
हम्म।
भल करके अंत में वो रेगुलर एरोप्लेन से ट्रैवल नहीं करती थी, स्पेशली जहाँ दो तीन बारी बदलना होता था तो वो हेलीकॉप्टर में जाते थे और हेलीकॉप्टर में भी काफ़ी मुसाफिर की।
जी, जी। लेकिन 103 साल की उम्र में इतनी सेवाओं के लिए जो लगन है वो तो हम सब के लिए प्रेरणा की बात है ही। दीदी, दीदी जो पुरुषार्थ की बात निकली है तो आ, सुना था कि दादी जी को बाबा ने कहा कि बच्ची 12 बार मुरली पढ़ा करो, और दादी फिर 24 बार पढ़ने लगी थी अपने पुरुषार्थ की गहराई को लाने के लिए। तो ये अंत समय तक भी दीदी आपने जो देखा दादी को, तो दिन में कितनी बार ये परमात्मा के जो महावाक्य हैं वो पढ़ लिया करती थी दादी?
उनको हमेशा अंत तक ये था, अमृत वेला मिस नहीं करना है। पुरुषार्थ में अमृत वेला जरूर करते थे।
जब वो बीमार होती थी, जैसे 104 डिग्री बुखार आपने कहा, उस समय भी क्या दादी उठ के बैठ जाया करती थी?
हाँ, बेड में बैठकर भी योग जरूर करते थे।
हम्म।
और उन्होंने शक्ति भवन में बाबा का कमरा अपने कमरे के साथ जोड़ दिया, ताकि कभी क्लास में ना जा सके तो वहीं योग कर लेती थी।
जी।
तो अंत में वो वहीं योग करती थी कमरे में।
हम्म, हम्म, हम्म। मुरली का कैसे था दीदी, दादी का, कि मुरली जैसे वो शुरुआत में 24 बार पढ़ लिया करते थे दिन में, तो जब वो प्रशासन में थी, सेवाओं में थी, तब भी क्या मुरली के लिए ऐसा ही उनका समर्पण और इतनी बार ही मुरली पढ़ लिया करते थे?
मुरली के लिए अथाह प्यार था। मुरली पढ़े बगैर वो कभी नाश्ता नहीं करते थे।
हम्म।
और मुरली पढ़ते पढ़ते उनका मंथन भी बहुत चलता था। इस कारण उनके क्लास बहुत अपील करते थे।
जी।
और अपना जो नियम है सात से साढ़े सात योग में बैठना,
जी।
कितनी भी बिजी होंगी। कई बार ऐसे होता था उनके कमरे के बाहर लाइन लगी होती थी पर्सनल मिलने के लिए। सात बजा माना लाइन को बंद कर देती थी, कहती थी चलो सात से साढ़े सात योग करना है।
जी, जी।
फिर साढ़े सात के बाद वो फिर से शुरू करती थी।
मतलब नियमों में बहुत ज़्यादा दादी का समर्पण था। और दादी ये कहा भी करती थी, दीदी हमने सुन रखा है कायदे में ही फ़ायदा है, तो शायद हर कायदे का जो ईश्वरीय कायदे, कायदे हैं उनका वो पूरा पूरा पालन करते हुए सबको ही प्रेरित भी किया करते थे। दीदी एक बात और दादी कहा करती थी कि 90% मैं स्व के ऊपर ध्यान देती हूँ, 10% सेवा के ऊपर। तो हम तो देखा करते थे कि दादी तो पूरी तरह से सेवाओं में ही सुबह से रात तक लगी रहती थी, तो ये दादी के कहने का भाव क्या था?
नेचुरली अपने ऊपर ध्यान रखने से और सेवा करने से उनको बहुत दुआएं मिलती थी और हमेशा कहती थी मैं दुआओं के आधार पर चलती रहती हूँ। तो बाबा में विश्वास, अपने में विश्वास और परिवार के लिए प्यार। वो हमेशा कहती थी कि बाबा मम्मा ने हमको इतना सब कुछ दिया है, अब मेरी फ़र्ज है आप सभी को मुझे जो मिला है वो देना है। तो वो हमेशा लक्ष्य रखती थी कि मुझे परिवार को देना है।
जी, जी। बाबा भी उनके लिए बहुत ही प्यारे प्यारे शब्द यूज़ करते थे। अ, जैसे कहा करते थे कि ये रमता योगी है, मस्त फ़कीर है, तो ये बाबा किस भाव से कहा करते थे उनके लिए?
उनको हम मस्त फ़कीर कहते थे और हमेशा कहती थी सफ़ेद कपड़े, जेब खाली।
<laughs> जी। हम्म, हम्म, हम्म।
अपने पास पर्स हाथ में कभी नहीं रखती थी, हंसा पर्स लेके घूमती थी।
जी।
और कोई भी उनके पास पर्स वगैरह लेकर जाते थे उनको पसंद नहीं आता था, क्यों पर्स ले लेके घूमती हो।
<laughs> जी, जी।
तो योग में हमेशा मस्त रहते थे।
इस कारण मस्त फकीर कहते थे।
जी। दीदी, अ, बाबा दादी जी को जनक बेटा कह के बुलाया करते थे और वैसे ही जो राजा जनक हैं, क्या उनकी विशेषता से जुड़ी हुई बातें देख कर के बाबा ये उपाधि या ये संबोधन दादी जी के लिए किया करते थे?
उनका नाम जानकी था पहले से, इसलिए प्यार से बाबा जनक बेटा कहता था।
जी।
बाकी मैं नहीं समझती हूँ कोई जनक राजा से उनका कोई कनेक्शन था।
हम्म, जी। तो बाबा इस रूप में उनको बुलाते थे। अ, दीदी एक विशेष चीज़ और भी, जब बाबा मिला करते थे दादी जी से, तो ये वीडियोस में भी हमने देखा कि बहुत ही एक प्यार, बहुत ही एक सम्मान का भाव, कभी सिर पे हाथ रख रहे हैं, कभी गले से लगा रहे हैं, तो बहुत ही ज़्यादा एक प्यार का भाव बाबा का दादी जी के लिए दिखाई देता है। तो, अ, क्या ऐसा विशेष आपको लगता है कि दादी के अंदर खास था जिसके कारण बाबा का ऐसा एक प्यार भरा जो नाता है वो हमें देखने को मिलता है बाबा का दादी से?
देखो ऐसा है, प्यार से प्यार मिलता है।
जी।
दादी का इतना प्यार था तो बाबा का भी इतना ही प्यार था। और बाबा के दिल तख्त पर बैठी क्योंकि सर्विसेबल थे,
जी।
तो इसलिए बाबा के दिल तख्त पर उन्होंने अपना स्थान लिया।
जी, जी, जी। अ, दीदी, अ, जो विदेश की सेवाएँ हैं, भारतवर्ष में तो चलिए एक आध्यात्म का फिर भी एक लहर है, भाव है लोगों के अंदर, लेकिन विदेशों में ऐसा कुछ नहीं था। तो दादी जी ने क्या विशेष ऐसा पुरुषार्थ किया, क्या ऐसा खास किया कि विदेश में आज 140 देशों में, अ, परमात्मा के बच्चे हैं, ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ हैं। आपको क्या लगता है कि क्या खास ऐसा दादी ने क्या किया विदेशियों की सेवा के लिए?
दादी ज्ञान योग में इतनी तीखी थी, तो क्या है कि योग का उनका प्रभाव ऐसा था जो प्रवचन के पहले योग कराते थे, फिर प्रवचन देते थे। तो बस उसको इंग्लिश भाषा नहीं आती थी और जयंती बहन और कोई ना कोई ट्रांसलेट करता था।
परंतु उनकी जो शुरू की दो मिनट की साइलेंस सभा वाले भूलते नहीं।
हम्म, हम्म।
एक ऑस्ट्रेलियन माता योग के कॉन्फ्रेंस में दादी के साथ थी, तो उसने ऑस्ट्रेलिया में आकर अपना अनुभव सुनाया कि दादी दो मिनट इतनी पावरफुल शांति में थी और पहला शब्द उन्होंने जो बोला कि शांति की भाषा श्रेष्ठ है,
हम्म, हम्म।
वो हमारे ऊपर अभी भी इम्प्रेशन है।
जी।
मतलब वो भूली नहीं कि दादी ने क्या शब्द अभी बोले थे बाद में।
हम्म, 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 हम्म। मतलब दादी का योग का जो प्रभाव था उसने खास करके विदेश की जो सेवाएँ हैं उसको आगे बढ़ाया। अ, दीदी, आपके खास जब आप ऑस्ट्रेलिया में रहीं सेवाओं में और दादी आपके पास आया करती थीं सेवाओं के लिए, तो उस समय कुछ खास अनुभव दादी के साथ का आपका रहा कि किस प्रकार वो विदेश की सेवाओं को आगे बढ़ाने में उनकी प्लानिंग थी या तपस्या पे जोर देती थी, क्या विशेष उनका, उनकी योजना रहती थी?
मतलब ऑस्ट्रेलिया में हमको चैलेंज आई पाँच सात साल के बाद
जी।
कि जो सेंटर पर रहने वाले भाई बहन थे, मोस्टली भाई, तो उन्होंने विरोध किया कि आपने हमें इंडियन बनाया, सारे गीत हिंदी, हिंदी में बजते हैं, हम समझते नहीं।
जी।
आप भाई बहनों को कुर्ता पैजामा,
हम्म,
साड़ी पहनना सिखाया,
जी।
लंबे बाल रखने शुरू किए बहनों ने, तो ये हमारी कल्चर नहीं है।
हम्म।
हमारे देश में रहते हैं तो हमें अपनी कल्चर करनी चाहिए।
जी।
सेंटर पर रहने वाली बहनें स्पेशली जो रिसेप्शन पर है, उन्हों को नॉर्मल कपड़े पहनने चाहिए, रंगीन क्यों नहीं पहनते?
हम्म, हम्म, हम्म।
मतलब उन्होंने एक साल तक हमारा विरोध किया, हर पंद्रह दिन बैठकर बात करते रहे।
जी।
फिर दादी ने आकर सबको समझाया कि ये तो ब्राह्मण कल्चर है, इंडियन कल्चर नहीं है।
हम्म।
आप लोग अभी ऑस्ट्रेलियन नहीं हो, ब्राह्मण हो, तो इसलिए आपको हर्जा नहीं होना चाहिए।
हम्म। जी, जी, जी।
तो समझो दादी आती थी, ज्ञान योग से जरूर रिफ्रेश करती थी, पर ऐसी ऐसी जब चैलेंज आती थी तो दादियाँ आकर मदद करती थी।
<laughs> जी, जी, जी। अ, दादी ने आपको कोई खास अ, प्रेरणा दी, वरदान दिया, जिसे आज आप फलीभूत होता हुआ महसूस करते हैं दीदी?
दादी ने एक बार मुझे पूछा कि तुम क्या समझती हो, अंत में तुम कहाँ होंगे?
हम्म।
मैंने कहा मुझे मालूम नहीं कहाँ होंगे।
<laughs>
फिर दादी ने जवाब दिया कि ऐसे कहो जहाँ बाबा मेरे सर्विस लेना चाहेंगे वहाँ होंगे।
हम्म।
तो इसी रीत से दादी का ज्ञान योग बहुत तीखा था।
जी, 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 जी। दीदी, दादी की कोई एक ऐसी शिक्षा जो आज यदि वो हम सबको देना चाहती कि भाई इस शिक्षा पर तुम सभी चलो, तो वो शिक्षा क्या होती?
दादी का जो ओम शांति का मंत्र है
हम्म।
वो कईयों ने अपनाया।
जी, जी।
कई है जो प्रवचन के पहले दो तीन बारी ओम शांति कहते हैं।
ओम शांति। जी, जी।
तो ये मंत्र दादी ने पक्का कराया।
जी, जी। और यही मंत्र वो चाहते हैं कि हम सब अपने जीवन में ले आएं, राइट? अ, दीदी, अ, दादी ने अपने पूरे जीवन काल में इतनी सुंदर और श्रेष्ठ सेवाएं की और सभी, चाहे वो देश के हैं विदेश के हैं, सभी लोगों के अंदर उन्होंने आध्यात्म का बल भरा। कुछ ऐसे अनुभव विदेशियों के भी आए दीदी जिन्होंने अपने पूरे जीवन का एक परिवर्तन सामने रखा कि दादी को देख के, दादी की शिक्षाओं से हमारा जीवन ऐसा हो गया?
दादी लंदन में ज़्यादा रही, इधर उधर आती तो जाती रही, अमेरिका ऑस्ट्रेलिया सब स्थान पर आती जाती रही, पर इंग्लैंड में ज़्यादा रही।
हम्म। जी।
तो वहाँ के भाई बहनों ने दादी की राय से अपना तन मन धन बाबा को अर्पण कर दिया।
हम्म।
और आज कई ब्रिटिश भाई बहनें वहाँ की सेवा में मगन है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो उन्होंने भी त्याग किया, समर्पण किया और दादी का जो बाबा से love था
जी।
मेरा ख्याल है वो love उन्होंने सभी में जागृत किया।
जी।
तो विदेशी भी बाप दादा से बहुत प्यार करते।
जी, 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 जी। अ, दीदी, अ, अंतिम बात दादी के लिए, जैसे, अ, उनकी तपस्या की स्थिति और उनकी जो स्वयं की जो एक स्थिति रही, अंत समय में जब आपने उनको देखा, अ, जैसे हम देखते हैं कि जो महापुरुष हैं जब वो जा रहे होते हैं इस संसार से, तो उनकी जो अवस्था होती है वो भी बहुत प्रेरक होती है, सभी को सिखाने वाली होती है। तो दादी की ये जो अंतिम अवस्था थी, आपने क्या देखा उनमें, क्या उससे हम सब प्रेरणा प्राप्त करें?
वो जब तक कॉन्शियस थे, जब भी हॉस्पिटल में जाती थी, डॉक्टरों की, नर्सेस की और आसपास के भाई बहनों की सेवा करती रही।
हम्म।
उन्हों टेली देना, उन्हों ब्लेसिंग देना और ज्ञान की कुछ चर्चा करना। एरोप्लेन में भी पायलट को और स्टूअर्डेस सबकी सेवा करती थी।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो जैसे सेवा उनका अंग बन गया था।
जी।
और अंत में उसने कह दिया था हंसा को कि मुझे आर्टिफिशियल मीन्स से जीवन नहीं बढ़ाना है, अर्थात वेंटिलेटर देना, ड्रिप पर रहना, ये उनको पसंद नहीं था।
हम्म, जी।
तो हंसा ने उनकी आज्ञा अनुसार जब देखा कि दादी तड़पती है तो डॉक्टरों को बोल दिया कि अभी सपोर्ट नहीं दो।
जी, जी, जी। तो दादी ने जैसे अपनी स्व इच्छा से ही, और जो उनकी एक इच्छा थी कि नहीं मैं संसार से जब विदा हूँ तो एक अपनी इस प्रकार की स्थिति में नहीं, लेकिन जैसे अपनी योग युक्त स्थिति से ही जाऊँ। तो दीदी फिर चलते चलते मैं दादी जी के जो सुंदर शिक्षाएँ हैं, उन शिक्षाओं में से जैसे दादी हमेशा कुछ ना कुछ, अ, टोटके जैसा बोला करती थी कि अपने जीवन में सच्चाई, सफाई, सादगी लाओ, ऐसे कुछ टोटके हमारे दर्शकों के लिए भी आप ज़रूर रखें ताकि वो भी अपने जीवन में उसे अपना कर अपने जीवन को दादी के जैसा महान बनाएं।
जैसे अभी हमने सुनाया कि सबको रूहानी स्नेह दो, स्नेह से उनको आप समीप लाएंगे और स्नेह के कारण बदल जाएंगे। जैसे ब्रह्मा बाबा ने हम सभी को समर्पण कैसे कराया, उनके स्नेह के कारण, उनकी शक्ति के कारण।
जी।
तो दादी ने भी स्नेह और शक्ति से कईयों को समर्पित कराया।
जी जी। बहुत बहुत शुक्रिया दीदी, आपने दादी के जीवन चरित्र को हम सबके सामने रखा है। निश्चित रूप से हम सब उससे प्रेरित होंगे, अपने जीवन को भी उनके समान बनाएंगे। दिल से आपका बहुत बहुत शुक्रिया दीदी। ओम शांति।
ओम शांति।
मित्रों, dadi janki जी का आदर्श और प्रेरक जीवन हम सबको भी प्रेरित करता हुआ। दादी जी के जीवन की एक एक बात सचमुच कितनी गहन, कितनी गुह्य और कितनी प्रेरित करने वाली। हम भी इसे अपने जीवन में धारण करके औरों को प्रेरित करने का सुंदर संकल्प लें, क्योंकि महान विभूतियाँ केवल अपने जीवन के माध्यम से प्रेरित नहीं करती, लेकिन हम सबसे ये शुभकामना भी अवश्य रखती हैं कि हम भी उन शिक्षाओं को, उन धारणाओं को अपने जीवन में लाएं। तो क्यों ना हम भी अपने जीवन को ऐसा ही श्रेष्ठ, ऐसा ही आदर्श, ऐसा ही दिव्य बनाने का आज सुंदर संकल्प लें। ओम शांति।